हेलो, सभी को गुड मॉर्निंग और सभी को जय माँ सरस्वती। तो आज हम आप सभी लोगों के लिए फिर से सुबह में कैप्सूल क्लास में छः बजे वाली क्लास में आज physics के यानी भौतिक विज्ञान के महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्न लेकर आया हूँ। और ये वे प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, बार-बार पूछे गए हैं और हमने भी इसको पहले करा दिया है और इस बार यानी 2024 एग्जाम में भी पूछे जाने की चांसेज हैं। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। ठीक है, एक बहुत ही अच्छे लाइन और देश के राष्ट्रपति रहे, देश के मिसाइल मीन, मिसाइल मैन रहे और आज जो चंद्रमा पे हम लोग पहुँच रहे हैं उसके पीछे किसी एक शख्स का अगर ज़्यादा से ज़्यादा योगदान माना जाए तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी का। इन्होंने अपना, अपनी ज़िंदगी में भारतवर्ष के लिए जितना भी इनसे हो सका इन्होंने खूब सारा योगदान दिया और फिर चले गए। और उनका एक कथन है कि अपने लक्ष्य में सफल होने के लिए आपको अपने लक्ष्य के प्रति एक दृढ़ भक्ति होनी चाहिए। एक चीज आपके सामने दिखना चाहिए तो अपना लक्ष्य, और उसके सिवा कहीं पे भी आपको कुछ भी नहीं दिखना चाहिए। लेकिन आप लोग हो तो कहीं पे एप्पल का फोन दिख जाएगा तो उधर देखने लगोगे, कहीं पे कोई सुंदर कन्या सुंदर लड़की देखेगी तो उधर ध्यान चली जाएगी। अरे कुछ लोग तो इमेजिनेशन में क्या-क्या कर लेते हैं उसके साथ। लेकिन अगर आपको सक्सेसफुल होना है तो एकमात्र लक्ष्य होना चाहिए जो आपने ठान लिया है। और मैं सभी से एक बात बोलना चाहता हूं, सुबह में उठकर एक बार उस लक्ष्य को जरूर याद किया करो जो आपने बनाया है, जिसे आपको प्राप्त करना है। और रात को सोते समय भी उस लक्ष्य को याद किया करो और लक्ष्य को याद करके लक्ष्य के लिए जी जान लगाकर मेहनत शुरू कर दिया करो। तो आज की सुबह, आज का दिन आप सभी लोगों को बहुत सारा मुबारक हो। और चलिए हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगर आपने कुछ ज़िंदगी में लक्ष्य बना रखा है तो एक बार जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं भी देखूँगा कि आप लोगों ने क्या बनाया है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, ये बार-बार पूछा जाता है। क्वेश्चन क्या है आपके सामने कि वैद्युत क्षेत्र जिसका वैल्यू दिया हुआ, देखो कोई भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने का चार रूल होता है, पहले कलेक्शन, फिर फार्मूला सिलेक्शन, फिर यूनिट करेक्शन, लास्ट में कैलकुलेशन। तो पहला रूल में हम लोग कर रहे हैं कलेक्शन। कलेक्शन में जो भी चीजें दी गई हैं उसको हम लोग कलेक्ट करेंगे। जैसे यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र ई का वैल्यू दे रखा है तो ई इज इक्वल टू हम लोग कलेक्ट करेंगे two I plus four J plus seven K, ठीक है, ये वैद्युत क्षेत्र ई का मान हो गया। और ये पृष्ठ का क्षेत्रफल, पृष्ठ का क्षेत्रफल जो होता है टेन जे है। पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या है, यस का वैल्यू कितना है, टेन जे है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे वैद्युत फ्लक्स फाई का वैल्यू निकालना, फाई इज इक्वल टू क्या होता है, ई डॉट ए। ए यहाँ पे क्या है, क्षेत्रफल है, यस है, ई डॉट एस हो जाएगा। और आपको कास थीटा होता है, लेकिन आपको पता है A dot B is equal to होता है ए बी कास थीटा।
ये आपको पता है कक्षा ग्यारह में पढ़ाया गया है ना, कक्षा ग्यारह में। ए क्रॉस बी कितना होता है, ये होता है ए बी साइन थीटा ना। तो यहाँ पे A E S, E S cos theta जो फार्मूला होता है इसको क्या लिख सकते हैं, phi is equal to E dot S लिख सकते हैं। अब यह देखो फाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ई का value two I plus four J plus seven K dot S का वैल्यू कितना है टेन जे। देखो ये डॉट गुणन यहाँ पे होता है और डॉट गुणन करने का सबसे आसान तरीका, देखो इसमें क्या दिया हुआ है, जे वाला दिया हुआ है, इसमें जे वाला खोजो, ये इन दोनों का गुणा करो और वह फाई का मान हो जाए। कितना दोनों गुणा होगा, चालीस, चालीस आपका वोल्ट मीटर, मीटर ये फ्लक्स, वैद्युत फ्लक्स का मान हो गया। और बाकी का गुणा करने की जरूरत नहीं। कुछ लोग कहेंगे सर ऐसा क्यों होता है, क्योंकि देखो इसमें आई और जे नहीं है, इसका म-, आई और के नहीं है, इसका मतलब आई और के का वैल्यू जीरो है। आई ए के का और आई और के का वैल्यू क्या है यहाँ पे जीरो है, तो मैंने जीरो मानकर चालीस आंसर ला दिया। कितना आसान क्वेश्चन था और ये पूछा जाता है बार बार एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखो सेम टाइप का है। पहला इसमें देखो दो क्वेश्चन है, वैद्युत क्षेत्र के फ्लक्स को परिभाषित कीजिए, वैद्युत फ्लक्स का मात्रक लिखिए। पहले तो ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है और ऐसे ही बोर्ड एग्जाम पूछा गया था, मैं सेम टू सेम क्वेश्चन को पिकअप किया हूं आपके क्वेश्चन बैंक से, ये क्वेश्चन है, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया ये क्वेश्चन है। तो पहले आपको वैद्युत फ्लक्स को परिभाषित करना है। वैद्युत फ्लक्स क्या होता है ना, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो इसी तरह से लिखना है, वैद्युत फ्लक्स, वैद्युत फ्लक्स, वैद्युत फ्लक्स क्या होता है, किसी पृष्ठ से होकर गुजरने वाले वैद्युत बल रेखाओं की संख्या को क्या कहते हैं, वैद्युत फ्लक्स कहते हैं। जैसे मेरे सामने यह माउस पैड का एक पृष्ठ है, इससे होकर जितने भी वैद्युत बल रेखाएं जाएंगी, इसको मैंने ऐसे रख दिया, इसमें से खोज खोज, इसमें से देखो ऐसे रखा है, क्यों पार होके चला गया, क्यों पार होके चला गया। तो जितनी वैद्युत बल रेखाएं जाती हैं उन्हीं को वैद्युत फ्लक्स कहते हैं। क्या लिखेंगे परिभाषा में, किसी पृष्ठ से होकर गुजरने वाली वैद्युत बल रेखाओं की संख्या को क्या कहते हैं, किसी पृष्ठ से होकर गुजरने वाले वैद्युत बल रेखाओं की संख्या को क्या कहते हैं, को पृष्ठ का क्या कहते हैं, को वैद्युत क्या कहते हैं, फ्लक्स कहते हैं।
वैद्युत फ्लक्स कहते हैं। और वैद्युत फ्लक्स को फाई से प्रदर्शित करते हैं। फाई इक्वल टू होता है ई ए कास थीटा। वैद्युत फ्लक्स फाई का मात्रक, मात्रक क्या होता है? एक तो मात्रक इसका होता है न्यूटन प्रति कूलाम मीटर स्क्वायर, एक तो ये मात्रक होता है। दूसरा मात्रक होता है वोल्ट मीटर, दूसरा मात्रक वोल्ट मीटर होता है। ये दो मात्रक होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाँ इसमें नहीं, इसमें क्वेश्चन ही नहीं, इसमें पहले तो न्यूमेरिकल भी करना है। इसमें देखो वैद्युत, साथ में ये यहाँ से न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा है, एक समान वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत क्षेत्र का वैल्यू दे रखा है, में पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना फोर के है, तो गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स का मान कितना हो जाएगा। तो वैद्युत क्षेत्र ई का वैल्यू दे रखा है, कितना दे रखा है, two I plus three J minus four K, two I plus three J minus four K, ये वैद्युत क्षेत्र का वैल्यू दे रखा है। और क्षेत्रफल का वैल्यू दे रखा है, ए का वैल्यू दे रखा है माइनस फोर के, ये के ए का वैल्यू दे रखा है। तो वैद्युत फ्लक्स फाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, ई डॉट ए, वैद्युत फ्लक्स फाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, ई का value two I plus three J minus four K dot A minus four K हो जाएगा, ठीक है। अब देखो भैया, इसमें आपके पास कौन है, के वाला है, तो के वाला खोजो, के वाले का के वाले में गुणा कर दो, वैद्युत फ्लक्स फाई का वैल्यू आ जाएगा चार चौको सोलह, है ना, वोल्ट मीटर स्क्वायर, वोल्ट प्रति मीटर, ये वैद्युत फ्लक्स फाई का वैल्यू हो जाएगा, है ना। बस ये शॉर्टकट ट्रिक है, इससे आप आसानी से निकाल लोगे। तो क्वेश्चन देखो, न्यूमेरिकल क्वेश्चन में भी आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन करके पूछ लिया, ऐसा भी पूछा जाता है। और मैं आप सभी लोगों को कुछ बताना चाहता हूँ, अगर जो बच्चे नए हैं अभी तक कुछ नहीं पढ़े, तो आपके लिए शिखर 2.0 बैच है, इसको आप ज्वाइन करो और मेहनत से तैयारी की शुरुआत करो। सर अभी तक मैं पढ़ा नहीं हूँ, पढ़ा हूँ तो बैकलॉग ज़्यादा है, आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि इसमें चैप्टर वन से क्लासेस शुरू की गई हैं। हालांकि अब लेट भी हो चुका है, दो तीन चैप्टर इसमें कंप्लीट भी हो चुका है। ये नहीं ज्वाइन करके कहो सर मैं आपने चैप्टर वन से बोला था, मैं तो तीन चैप्टर यहाँ कंप्लीट हो गया है। भाई लेट तुमने किया है, लेट आपने किया भाई, है ना। एक महीने से क्लास चल रही है, वहां पे दस दस घंटे क्लास हो रहा है, लेकिन फिर भी जहां दस चैप्टर पढ़ा दिया गया, जहां आठ चैप्टर पढ़ा दिया गया, उससे तो बेटर ही है, कम से कम दो ही तीन चैप्टर पढ़ाया गया है, उसको हम रिवाइज कराएंगे, ये मेरी गारंटी है। दस घंटे की आपको लाइव क्लास मिलेगी डेली इसमें, ठीक है। दस टीचर आपको पढ़ाएंगे और सिलेबस आपका अक्टूबर तक कंप्लीट हो जाएगा। चार घंटे आपको सेल्फ स्टडी जरूर करना है, अगर सेल्फ स्टडी नहीं करोगे तो आपका परसेंटेज नहीं आएगा। चौदह घंटे आपको मेहनत करने की जरूरत है।
अगर आप चौदह घंटे मेहनत करें तो आइए इस बैच में आपको डेली लाइव क्लास दी जाएगी, live doubt class, class note का PDF, online weekly test, study material, complete syllabus के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न, मॉडल पेपर, गेस पेपर, पिछले पाँच साल का क्वेश्चन पेपर। आप Alpha Institute Pro App को डाउनलोड करके ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर ये नंबर है नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, इस नंबर पर Call करके भी जानकारी ले सकते हैं। और अगर ज्वाइन करना है तो लेट मत करो भाई, अगर पढ़ना है तो लेट मत करो, नहीं पढ़ना है तो मत ज्वाइन करो, कोई दिक्कत नहीं है, बस शर्ते मेहनत करने के लिए ज्वाइन करना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। एक गोलाकार चालक है जिसका त्रिज्या कितना है, नौ सेंटीमीटर, आर का वैल्यू, ये सब क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ क्वेश्चन है, नौ सेंटीमीटर त्रिज्या का वैल्यू। हम लोग पहले क्या करें, कलेक्शन कर रहे हैं, इसकी धारिता और आवेश का गणना कीजिए, सी का मान ज्ञात करना है, करना है, और आवेश क्यू का मान क्या करना है, ज्ञात करना है, ठीक है। जिसमें विभव V का वैल्यू कितना दे रखा है, सौ एक हजार वोल्ट दे रखा है। तो देखो सबसे पहले आपको यह पता होनी चाहिए कि धारिता C इक्वल टू क्या होता है किसी गोले के लिए, फोर पाई एप्सिलॉन not are होता है। मैंने यहां तक क्या किया, कलेक्शन वाला काम किया। अब मैंने क्या किया, फार्मूला का सिलेक्शन किया। अब यूनिट का करेक्शन करेंगे, सबका यूनिट देखेंगे कि क्या सबका यूनिट मीटर में है, नहीं, इसका इसका यूनिट सेंटीमीटर में, इसको मीटर में चेंज करेंगे, इसको जो है मीटर में चेंज करेंगे भैया, आओ मीटर में चेंज करते हैं, इसको मीटर में चेंज करते हैं, नाइन इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर कर देते हैं, हो जाएगा, मीटर में चेंज हो गया। अब यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, four pi epsilon naught nine into ten के पावर माइनस टू हो जाएगा। अब देखो एक चीज मैं दिखा रहा हूं आपको, देखो फोर पाई एप्सिलॉन not का वैल्यू क्या होता है, one upon nine into ten के पावर नाइन होता है। नहीं सर हमने तो पढ़ा था क्या, one upon four pi epsilon naught का value nine into into ten के पावर नाइन, ये आपने one upon four pi epsilon naught का वैल्यू पढ़ा था। और फोर पाई एप्सिलॉन not का वैल्यू क्या हो जाएगा, नाइन क्या हो जाएगा, इसका उल्टा one upon nine into ten के पावर नाइन ये हो जाएगा। और ये वैल्यू यहाँ पे रखेंगे, ये वैल्यू यहाँ पे रखेंगे तो सी का वैल्यू क्या हो जाएगा बताओ, है ना, सी का value one upon nine into ten के power nine into nine into ten के पावर माइनस टू, ये नाइन से नाइन कटेगा, ठीक है, ये टेन के पावर माइनस नाइन ऊपर जाएगा तो सी का वैल्यू टेन के पावर माइनस इलेवन फैरेड, ये आंसर आएगा। एक तो पहला आंसर आ गया आपका, धारिता सी का वैल्यू आ गया। अब आवेश क्यू का वैल्यू कैसे ज्ञात करोगे, आपको पता है कि आवेश एक फार्मूला आवेश Q upon V is equal to C होता है, तो Q is equal to C V हो जाएगा। Q का वैल्यू C का वैल्यू कितना, टेन की पावर माइनस ग्यारह, और V का वैल्यू एक हजार, एक हजार रखेंगे, है ना, तो कितना हो जाएगा Q का वैल्यू एक हजार तीन शून्य कटेगा, कितना हो जाएगा बताओ, टेन के पावर माइनस एट हो जाएगा, आठ तीन ग्यारह, इतना कुलाम ये आपका आवेश हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये तीसरे चैप्टर का क्वेश्चन था, अच्छा था, करने आना चाहिए इस क्वेश्चन को। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं। और ये क्वेश्चन क्या है, देखो पढ़ो कितना है। एक गोले पर एक कुलाम आवेश देने पर गोले के पृष्ठ पर उत्पन्न विभव कितना होगा। एक सेंटीमीटर का गोला है, पहले क्वेश्चन में जो भी चीजें देंगे लिखो। एक सेंटीमीटर का गोला, आर का वैल्यू कितना है, एक सेंटीमीटर है। अब सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करना ही पड़ेगा, तो वन इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर कर दिया है ना, ये हो गया। और एक कुलाम आवेश दिया जाता है, क्यू का वैल्यू कितना है, एक कुलाम आवेश दिया जाता है। तो पृष्ठ पर उत्पन्न विभव भी का मान क्या करना है, ज्ञात करना है। आपको एक बात बताऊं मैं, कितना आसान फार्मूला है, आपको पता है धारिता C equal to Q upon V होता है, तो यहाँ से V is equal to Q upon C भी होता है, आपको पता है। अब आपको C का वैल्यू याद हो जाए, Q का वैल्यू ज्ञात है ही, तो V का वैल्यू आ जाएगा। तो आपको पता है किसी गोले की, किसी यहाँ पे किसी गोले की धारिता क्या होता है, C is equal to four pi epsilon naught R. R का वैल्यू क्या है, एक सेंटीमीटर है। C is equal to क्या होगा, four pi epsilon naught R का वैल्यू वन इंटू टेन के पावर माइनस टू हो जाएगा। अब वो, अब बार बार एक का चीज या थोड़ी नहीं बताना होगा। फोर पाई एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू कितना होता है, one upon nine into ten के power nine, one into ten के पावर माइनस टू। इसको लिख सकते हैं सी का value one upon nine into ten के पावर इलेवन, ठीक है, ये वैल्यू इतना फैरेड लिख सकते हैं। अब कुछ नहीं करना है, आपको v का वैल्यू चाहिए तो v का वैल्यू v वाले फार्मूले में लिखो ना, विभव v is equal to, v is equal to क्या है बताओ, q अपान c है। V is equal to Q का वैल्यू कितना है भाई, Q का वैल्यू एक कुलाम है, एक कुलाम अपान C का value one upon nine into ten के पावर ग्यारह ना, ये तो v का वैल्यू क्या हो जाएगा, नाइन इंटू टेन के पावर ग्यारह, इतना वोल्ट है ना, ये माइनस ग्यारह था, ठीक है, तो यहाँ पे माइनस ग्यारह हो जाए इतना वोल्ट। ठीक है भैया, क्लियर कट है एकदम, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। हम्म, बोलो, तो माइनस ग्यारह कहाँ से, प्लस ग्यारह है ना।
माइनस टू नीचे जाके ग्यारह हो जाएगा, इतना वोल्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखो ये भी क्वेश्चन अच्छा है, काफी सारे चैप्टर के क्वेश्चंस लाए हैं आप लोगों के लिए। क्या है, दो बल्ब है, साठ वाट 220 वोल्ट, 40 वाट 220 वोल्ट, 220 वोल्ट के मेन से श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, बल्ब के शक्ति की ज्ञात कीजिए। देखो जब बल्ब को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध, श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध क्या होता है, तो सॉरी तुल्य शक्ति कितना होता है, one upon P is equal to one upon P one plus one upon P two, ये होता है। One upon P is equal to P one का वैल्यू कितना है, वन अपान साठ, पी टू का वैल्यू कितना, वन अपान चालीस, तो one upon P is equal to क्या हो जाएगा, साठ चालीस, कितना, छह चौक को चौबीस सौ चालीस प्लस साठ, इसको आगे सॉल्व करोगे तो वन अपान पी का वैल्यू यही होता है फार्मूला, इसी में रखना है। एक शक्ति पी वन यहाँ पे है और ये पी टू शक्ति यहाँ पे है, वोल्टेज तो 220 वोल्ट होता ही है, ठीक है। सौ, सौ अपान चौबीस सौ, क्यों भैया सौ अपान चौबीस सौ, ये दोनों सुन्ना से सुन्ना काट दें, कोई समस्या तो नहीं है ना, तो कट जाएगा। वन अपान पी का वैल्यू वन अपान चौबीस सौ आएगा, चौबीस आएगा, और पी का वैल्यू चौबीस वाट आएगा। ये संयुक्त शक्ति हो गया। हमने बस शक्ति वाला फार्मूला लगाया, शक्ति अपने आप निकल के आ गया। ये लास्ट क्वेश्चन है और ये होमवर्क है आप लोगों के लिए। एच डब्ल्यू हैंडसम वाइफ है ना, हाउस वाइफ नहीं, ये होमवर्क है आपके लिए, करके बताना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और वे बच्चे जो अभी तक क्लास को ज्वाइन नहीं किए शिखर बैच 2.0 को, घबराओ मत, जल्दी से ज्वाइन करो, तैयारी शुरुआत करो, लेट नहीं करना है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को जय माँ सरस्वती।